हेलो बच्चों, आज हम एक नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं। This is this story is titled Queen of the World और इसके ऑथर का नाम है संध्या राव। अब बच्चों, आपने अपने जीके में जो है ये ज़रूर जाना होगा कि क्रिस्टोफर कोलंबस ने आ, जो कि स्पेन का जो है एक <clears throat> कह सकते हैं कि सेलर था या एक्सप्लोरर था, उसने जो है अमेरिका की खोज की थी 1492 में। अमेरिका की खोज नहीं की थी एज सच, उसने जो है यूरोप से American continent, North and South America जिसकी चर्चा करें हम, साउथ अमेरिका की जो है, साउथ अमेरिका का उसने जो है रास्ता खोजा था। और उसके बाद बहुत सारे लोग जो हैं वो स्पेन से जाकर अमेरिका में जो है बसे थे, Caribbean islands, South America etcetera. और वो लोग जो वहाँ पर बसे हुए थे तो उससे जो है एक बहुत ही अच्छा जो है एक ट्रेड एक्टिविटी भी शुरू हो चुका था, जहाँ पर कि स्पेन से जो है शिप्स जो हैं वो उन स्पेनिश पॉपुलेशन के लिए सामान वगैरह भर के ले जाते थे, वहाँ पर उन्हें वो बेचते थे और बदले में वहाँ से जो है सामान और गोल्ड वगैरह लेकर वो आते थे। और इन सब इन एक्टिविटीज़ से, इन ट्रेड एक्टिविटीज़ से जो है स्पेन यूरोप के सबसे अमीर देशों में से एक हो गया था। तो ऐसे ही एक सी वोयाज की एक कहानी है, ऐसी ही एक समुद्र की यात्रा की एक कहानी है। तो चलिए पढ़-, पढ़ते हैं इस कहानी को और मजा लेते हैं इसका।
Back to the earth, are we?
Back to the earth are we, क्या हम धरती पर वापस आ गए हैं? आई मीन समुद्र में थे ना, समुद्र से लैंड पर वापस आना, इस सेंस में जो है ये कहा जा रहा है। Back to the earth are we, क्या हम धरती पर वापस आ गए हैं?
Hernando opened his eyes to a blur of shadows that gradually became sharper.
Hernando ने अपनी आंखें खोली और सामने में क्या है? Blur of shadows. ब्लर मतलब होता है जहां पर इमेज क्लियर ना हो, सब कुछ धुंधला धुंधला जैसा दिखे। तो हर्नांडो जो है अपनी आंखें खोलता है और पहले उसके सामने क्या लगता है, कुछ जो है धुंधली परछाइयां हैं जो कि धीरे धीरे जो है शार्प होती जाती हैं, यानी कि धीरे धीरे ज़्यादा क्लियर होती जाती हैं।
A man with an unshaven face was staring at him.
बिना शेव किया हुआ एक आदमी जो है वो उसकी तरफ घूर घूर के देख रहा था। शेव का मतलब जानते हैं ना, दाढ़ी वाड़ी जो हम काटते हैं, दैट्स कॉल्ड शेविंग। शेवन का मतलब जो शेव किया हुआ हो, और अनशेवन मतलब कि जिसका दाढ़ी वाड़ी नहीं बना हो। और स्टेयर का मतलब होता है किसी को घूरना, एक टक देखते रहना एकदम से। तो एक बिना अनशेव, ए-, एक जो है अनशेव चेहरा वाला आदमी, बिना दाढ़ी वाड़ी बनाए हुए चेहरा वाला आदमी जो है वो उसकी तरफ घूर रहा था।
What a...
Gasped Hernando.
Water, gasped Hernando. Gasp का मतलब होता है जब हम लंबा सांस छोड़ते हुए कुछ बोलते हैं ना, तो उसे कहते हैं गैस्प्ड। जब हम काफ़ी मेहनत करके कुछ बोलते हैं, जब बोलने में काफ़ी मेहनत लगती है हमें, खास करके बीमार बीमार जब होते हैं या कमज़ोर होते हैं तो बोलते वक्त काफ़ी मेहनत लगती है ना, तो ऐसे कंडीशन में जो बोला हुआ शब्द होता है तो वहाँ हम बोलते हैं गैस्प्ड। तो हर्नांडो जो है वो किसी तरह से मेहनत करके क्या बोल रहा है, वाटर, यानी कि इसे पीने को पानी चाहिए।
I beg to you.
I beg to you, मैं तुमसे भीख मांग रहा हूँ। किस चीज़ की भीख मांग रहा है हर्नांडो? पानी की।
He was hanging forward from the foremast,
ship का जो ये एक हिस्सा होता है फोरमास्ट, तो उससे जो है वो लटका हुआ था वो हर्नांडो।
rough ropes biting into his bones.
और जो ये आ, कह सकते हैं कि रुखड़े जो ये रस्सियाँ थी, स्मूथ रस्सियाँ नहीं थी, काफ़ी जो है रुखड़ी ये रस्सियाँ थी, वो जो है उसकी हड्डियों में काट रही थी, यानी कि बेसिकली उसके फ्लेश को काटते हुए उसके हड्डियों में जो है वो चिपक चुकी थी वो रस्सियाँ, उसके हड्डियों को काट रही थी वो रस्सियाँ।
His clothes were bloodied and torn,
उसके कपड़े जो थे वो खून में सने हुए और फटे हुए थे,
and his stomach hurt.
और उसके उसका पेट जो है वो दर्द कर रहा था, ऑफ कोर्स इन इंजरीज की वजह से।
But he was only aware of a terrible thirst.
लेकिन उसे सिर्फ एक भयानक प्यास का एहसास था, बाकी जो है दर्द वो उसे नहीं महसूस हो रहा था।
This is revolt, he had protested.
उसने जो है विरोध करते हुए कहा कि ये तो एक रिवोल्ट है, ये तुम लोग आंदोलन कर रहे हो,
I shall not allow it.
मैं ये अलाउ नहीं करूंगा,
I am your captain.
मैं तुम्हारा कैप्टन हूं। शिप का जो लीडर होता है वो कौन होता है? कैप्टन होता है, राइट। तो वही वो कहता है कि ये जो तुम लोग कर रहे हो ये रिवोल्ट है, ओके, और मैं ये अलाउ नहीं करूंगा, मैं तुम्हारा कैप्टन हूं।
You are traitors.
तुम लोग धोखेबाज हो। ट्रेटर मतलब जो धोखा देता है किसी को, जो अपने अथॉरिटी को जो है धोखा दे देता है, उसे ट्रेटर कहते हैं। तो तुम लोग, वो कहता है उन लोगों से कि तुम लोग ट्रेटर्स हो।
However, by the fourth day of his imprisonment, his voice had weakened to a whisper.
लेकिन उसके इम्प्रिजनमेंट के चौथे दिन तक में उसकी आवाज़ जो है वो कमज़ोर होके बस एक फुसफुसाहट सी रह गई थी। बेसिकली जो है उसे उसके शिप पर ही जो है कैद कर दिया गया है, फोरमास्ट में बांध कर, रस्सी उसे बांध के जो है उसे कैद कर दिया गया है। और वहाँ पर जो है अब चौथा दिन उसका हो चुका है अब ये बंधे हुए, और अब उसकी आवाज़ जो है वो और कमज़ोर हो गई है, बस फुसफुसाहट सी उसकी आवाज़ बची है।
Starved of food and denied even water by his Tormentors, his voice finally faded away.
Starved of food यानी कि खाने के बगैर जो उसे भूखा रखा गया था और जो उसके टॉर्मेंटर्स थे, टू टॉर्मेंट समवन मतलब किसी को परेशान करना, किसी को तकलीफ देना, तो जो किसी को तकलीफ देता है वो क्या कहलाता है? टॉर्मेंटर। तो उसके टॉर्मेंटर्स जो थे उन्होंने जो है उसे खाना नहीं दिया था, पानी से भी उसे बिल्कुल मना कर दिया था, डिनाई कर दिया था, और उसकी आवाज़ जो है वो फाइनली अब बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी, फेडेड अवे, है ना। उसकी आवाज़ अब लगभग उसकी आवाज़ भी अब नहीं निकल रही थी।
Ten days had gone by, being only half alive.
दस दिन बीत चुके थे उसी अधमरी अवस्था में। हाफ अलाइव मतलब आधा जिंदा।
His mind had wandered about past voyages,
उसका दिमाग जो है जब वो उस अधमरी अवस्था में लटका हुआ है तो हर्नांडिस का जो है दिमाग जो है, हर्नांडो का दिमाग, वो अब उसके पिछली समुद्र यात्राओं के बारे में जो है सोचने लगता है। वॉयेजेस जो है ये यूज होता है समुद्र की यात्रा के लिए।
childhood, and home.
तो उसका दिमाग जो है वो पिछली समुद्र यात्राओं, अपने बचपन और अपने घर वगैरह के बारे में जो है उसका दिमाग सोचने लगता है।
This last had revived him somewhat, and his eyes fluttered open.
ये जो मेमोरीज है उस उसका दिमाग भटकते हुए जो है उसके अर्लियर वॉयेजेस, चाइल्डहुड और उसके होम के बारे में सोचने लगता है। तो इससे जो है उसे थोड़ा सा जो है वो लगता है कि जैसे कि वो होश में आ जाता है। ये सोचते वक्त जो है वो थोड़ा सा होश में आ जाता है, वो थोड़ा सा जो है उन मेमोरीज ने जो है उसे थोड़ा सा रिवाइव कर दिया है, दोबारा से उसे जो है थोड़ा सा जिंदा कर दिया है। और उसकी आंखें जो है वो हल्का हल्का मिलमिलाते हुए जो है खुलती है, हल्का सा जो है फ्लटर करते हुए उसकी आंखें जो है वो खुलती है। फ्लटर जैसे कि पक्षी वगैरह अपने पंखों को फड़फड़ाते हैं ना, तो वैसे ही उसकी आंखें भी जो है हल्का सा फड़फड़ाते हुए जो है खुलती हैं।
It was a time more than 600 years ago when Spain's name was heard in the far corners of a newly discovered America.
ये समय जो है वो 600 साल से भी पहले का है, जब स्पेन का नाम जो था वो न्यूली डिस्कवर्ड अमेरिका के दूर दूर के कोनों में जो है सुना जाता था। न्यूली डिस्कवर्ड अमेरिकाज का मतलब क्या हुआ? तो अमेरिका जो है वो दो कॉन्टिनेंट्स है ना, North America and South America. फिर इसके आसपास में जो कैरिबियन आइलैंड्स वगैरह सब हैं वो सब भी हो गए। तो फिफ्टीन सेंचुरी में 1492 मैंने आपको बताया था ना कि कोलंबस ने जो है पहली बार जो है South America, I think Barbados या कोई आइलैंड जो है वो उसने खोजा था। तो यूरोप से जो है पहली बार कह सकते हैं कि अमेरिका का जो है रास्ता खोजा गया था। तो इसीलिए क्या कहते हैं इसे, न्यूली डिस्कवर्ड अमेरिकाज। तो आज से लगभग 600 से भी पहले, 600 साल से भी पहले जब स्पेन का नाम जो था वो इस न्यूली डिस्कवर्ड अमेरिका के दूर दूर के कॉर्नर्स में यानी कि कोने में सुना जाता था,
To which shiploads of Spanish men and women voyaged and settled.
जहाँ पर कि जहाज में भर भर के स्पेनिश पुरुष और महिलाएं जो थी वो यात्रा करके पहुंची और सेटल हो गई। कहाँ पे? अमेरिका में।
Spain became the center of the universe.
उस समय में स्पेन जो है वो दुनिया का केंद्र बन गया, क्योंकि ऑफ कोर्स इसके पास इतना ज़्यादा पैसा आ रहा था उस समय में।
One day, His Majesty summoned Captain Javier Hernando Marquez, commander of the trusted galleon La Reina,
एक दिन हिज मैजेस्टी मतलब कि राजा, ठीक है ना, राजा महाराजा जो थे स्पेन के, उन्होंने जो है कैप्टन हैवियर हर्नांडो मार्केज को बुलवाया, जो कि उनके ट्रस्टेड गैलियन, गैलियन का मतलब क्या हो गया आपका, क्या आप गेस कर सकते हैं? गैलियन जो है वो एक आ, कह सकते हैं कि जहाज को कहते हैं, ठीक है ना, जो कि 15 से 18 सदी के बीच में यूज होता था और ओरिजिनली जो है ये युद्ध में यूज होता था गैलियन, लेकिन बाद में इसका व्यापार के लिए यानी कि ट्रेड के लिए भी जो है इसका यूज होने लगा था। ओके, तो वो जो है उसके बहुत ही भरोसेमंद गैलियन लारीना का जो है वो कमांडर था, कैप्टन हैवियर हर्नांडो मार्केज। तो उसको जो है महाराजा ने बुलवाया था,
Queen of the World, to his palace in Madrid.
उसे जो है अपने पैलेस मैड्रिड में बुलाया था।
Hernando would
लारीना को जो है क्वीन ऑफ द वर्ल्ड भी कहते थे।
give his life for La Reina
हर्नांडो जो है वो लाराइना के लिए जो है अपनी जान भी दे सकता था
and his king.
और अपने राजा के लिए।
Captain, come in, said His Majesty when he saw Hernando.
तो राजा ने जब हर्नांडो को देखा तो उन्होंने कहा, कैप्टन अंदर आए हो, अंदर आइए।
I have a job for you. You will go to the new world.
वो क्या कहते हैं हर्नांडो से कि मेरे पास तुम्हारे लिए एक काम है, तुम जो है न्यू वर्ल्ड जाओगे।
The new world.
ओके, नाउ ये अमेरिका जो थे, चूँकि नया नया ही इसका डिस्कवरी हुआ था यूरोप वालों के लिए, तो इसलिए जो है यूरोपियंस जो थे वो अमेरिका को न्यू वर्ल्ड भी कहते थे। ओके, तो यानी कि वो कहाँ भेजने वाले हैं हर्नांडो को? अमेरिका भेजने वाले हैं।
The new world.
More than a year's journey away.
Hernando सोचने लगता है, द न्यू वर्ल्ड, एक साल से भी ज्यादा की यात्रा।
Hernando had never been so far.
Hernando कभी इतनी दूर नहीं गया था।
His heart skipped a beat.
उसका हृदय जो है वो कुछ पल के लिए धड़कना बंद हो गया, ओके, क्योंकि वो शॉक्ड है, सरप्राइज्ड है।
He bowed and accepted the king's order.
वो जो है झुका और उसने जो है किंग के ऑर्डर को स्वीकार कर लिया, एक्सेप्ट कर लिया।
Don't you want to know why, Hernando?
किंग जो है उससे पूछता है कि क्या तुम ये नहीं जानना चाहते हो कि तुम क्यों इस यात्रा पे जा रहे हो हर्नांडो?
Said the king. You only have to speak, Your Majesty, replied Hernando.
Hernando ने जवाब दिया कि महाराज, आपको बस बोलने की जरूरत है, यानी कि आपको कारण बताने की जरूरत नहीं है, आपने जो ऑर्डर दे दिया वो मैं पूरा करूंगा। मतलब हुआ कि हर्नांडो जो है वो राजा के प्रति पूरी तरह से लॉयल है, है ना। वो राजा के प्रति पूरी तरह वफादार है, पूरी तरह समर्पित है और उसके लिए सिर्फ राजा का ऑर्डर ही काफी है। वो ये नहीं जानना चाहता कि क्यों।
The king told him to carry merchants and goods for Spaniards,
राजा ने जो है उसे कहा कि वो जो है व्यापारियों को और सामान जो है, मर्चेंट्स हो गए व्यापारी सब और गुड्स हो गया सामान, तो ये जो है उन्हें स्पेनियर्ड्स यानी कि स्पेन के लोग जो हैं उनके लिए लेके जाना है।
settled recently in his colonies in the Caribbean and the Americas, and return with riches for Madrid. Though Hernando, Caribbean and the Americas,
तो राजा जो है वो क्या कहता है, तो राजा उसे कहता है कि वो जो है मर्चेंट्स और गुड्स यानी कि सामान जो है स्पेनियर्ड्स के लिए लेके जाएगा, जो कि रिसेंटली जो है कैरिबियन और अमेरिका के कॉलोनीज में जाके बसे हैं। जब किसी देश पर दूसरा देश, किसी जगह पर कोई दूसरा देश जब कब्जा कर लेता है, उसके पॉलिटिक्स से लेके उसके इकोनॉमी पर पूरा कंट्रोल कर लेता है, तो उसे कॉलोनी कहते हैं। ओके, तो जब स्पेन जो थे, स्पेनियर्ड्स जो थे या स्पेन का किंग जो था, उसने जो है अमेरिका के जगह जगह पर जो है कब्जा कर लिया था, तो वो उसकी क्या हो गई, कॉलोनीज, और वहीं पर ये स्पेनियर्ड्स यानी कि स्पेन के लोग भी जाके बसे थे। तो राजा उसे ऑर्डर देता है कि उसे जो है मर्चेंट्स और सामान लेकर जो है उन स्पेनियर्ड्स के पास जाना है जो कि रिसेंटली कैरिबियन और अमेरिकाज की कॉलोनीज में सेटल हो चुके हैं, बसे हुए हैं,
and return with riches for Madrid.
और वहां से जो है फिर मैड्रिड के लिए जो है उसे धन संपत्ति लेकर आना भी है। यानी कि इधर से व्यापारी और सामान को लेकर जाना है और उधर से जो है जो भी पैसा, जो भी धन संपत्ति होती है वो लेकर उसे मैड्रिड आना है, जो कि स्पेन की राजधानी थी।
Though Hernando had heard About these riches.
अब यद्यपि हर्नांडो जो है उसने इन संपत्तियों, इन धन के बारे में जो है, रिचेज मतलब यहाँ पर क्या हो गया, धन संपत्ति, तो हर्नांडो जो है उसने इन धन संपत्तियों के बारे में सुना था,
La Reina was all the dreams he desired.
लेकिन उसके लिए जो है ना ला राइना ही जो है वो एक बड़ा सपना था जिसकी उसे इच्छा थी, उसे और कुछ नहीं, उसके लिए और कुछ मैटर नहीं करता था, धन संपत्ति कुछ नहीं, वो कंप्लीटली किसके प्रति डिवोटेड था, ला राइना, his galleon.
Every dolphin he sighted was a shining jewel.
हर एक डॉल्फिन को जब वो देखता था तो वो उसके लिए वही जो है चमकता हुआ जो है jewel होता था।
Sighted was a shining jewel. Every humpbacked whale more precious than rubies.
और हर एक हम्पबैक व्हेल जो है वो उसके लिए रूबीज से भी ज़्यादा जो है कीमती था।
A glimpse of olive ridleys swimming calmly beneath the waves was like being blessed by Virgin Mary.
Virgin Mary, of course like Catholic belief में जो है, क्रिश्चियनिटी में जो है वर्जिन मैरी जो कि जीसस की माँ थी, है ना, तो उनका बड़ा महत्व होगा। तो हर्नांडो के लिए जो है हर एक वो ओलिव रिडली जो कि आराम से लहरों के नीचे जो है तैरता हुआ जा रहा था, उसको देखना जो है ऐसा था हर्नांडो के लिए जैसे कि वर्जिन मैरी उसे आशीर्वाद दे रही हो। ओलिव रिडली जो है ये टर्टल्स हैं।
Blessed by Virgin Mary. Hernando was appointed to bring those treasures home.
तो हर्नांडो को अब क्या काम दिया गया था कि वो जो ट्रेजर्स हैं अमेरिकाज में, कैरेबियंस में, वहाँ से जो धन संपत्ति आनी है उन धन संपत्ति को जो है लेकर आना, राइट, उसे लेकर जो है आना, इसी के लिए अब हर्नांडो को अपॉइंट किया गया था।
To bring those treasures home. Go, said the king with urgency.
जाओ, राजा ने बिल्कुल जो है अर्जेंसी के साथ उसे कहा, यानी कि तुरंत उसे जो है अब निकलना है।
Go with God.
Go with God, ये जो है एक वेल विशेज का टाइप हुआ कि मतलब कि भगवान तुम्हारे साथ रहे, भगवान तुम्हारी यात्रा को जो है सफल करे। जैसे कि हमारे हिंदू कल्चर वगैरह में भी होता है ना, लोग जाते वक्त इसके गणेश भगवान का जो है नाम लेते हैं ना, तो it's something like that.
Within weeks, Hernando had brought together a crew of 180 sailors and trained them in the ways of La Reina.
कुछ हफ्तों के अंदर ही जो है हर्नांडो जो है उसने 180 सेलर्स का जो है क्रू इकट्ठा कर लिया था और उसे जो है ला राइना गैलियन जो है इसमें कैसे काम होता है, इसको कैसे ऑपरेट करता है, करना है, इन सब में उन्हें ट्रेनिंग दे दी थी। बेसिकली किसी भी बड़े वोयाज से पहले आपको ढेर सारे क्रू मेंबर्स चाहिए होते थे जो कि जहाज को चलाने में जो है हेल्प करते थे। ओके, तो हर्नांडो ने जो है ला राइना के लिए कितने क्रू मेंबर्स चुने थे? 180।
The journey would take over a year, and they stocked up on food, water, and rations.
तो जर्नी जो है वो कितना लंबा का होगा? जर्नी जो है वो एक साल से ज़्यादा समय लेगा। तो इसलिए उन्होंने क्या सब स्टॉक कर लिया? तो खाना, पानी और रेशंस का मतलब हो गया, और भी जो ज़रूरी की चीज़ें होती हैं, है ना, मसाले वगैरह सब भी चाहिए होंगे ना, ऑयल, बाकी जो भी रिक्वायरमेंट की चीज़ होती है, सब उन्होंने जो है पूरा स्टॉक कर लिया जहाज़ में।
Ready and eager, they set sail on a sunny April morning.
बिल्कुल तैयार और एकदम से ईगर। ईगर का मतलब होता है क्या? तो किसी काम को जो आप तुरंत करना चाहते हैं तो उसे क्या कहते हैं? ईगर, राइट। बिल्कुल बेसब्र हैं सब, सब तैयार हैं और बिल्कुल बेसब्र हैं, बस निकलना है। और वो लोग जो है एक बिल्कुल धूप खिली हुई जो है अप्रैल की सुबह में वो लोग, उन्होंने जो है अपना जर्नी शुरू कर दिया। They set sail, set sail का मतलब हो गया कि जहाज की यात्रा शुरू करना।
Over the next few months, La Reina called at different ports.
तो अगले कुछ महीनों में जो है ला राइना जो है वो डिफरेंट पोर्ट्स पर जो है पहुँची। कॉलिंग एट डिफरेंट पोर्ट्स का मतलब होता है डिफरेंट बंदरगाहों पर, डिफरेंट पोर्ट्स पर रुकना।
At each port, workers arrived, carrying bags of precious gems, silver and gold worth millions.
हर एक पोर्ट पर वर्कर्स जो थे, मजदूर जो थे वो आए, कीमती जवाहरात, चांदी और सोने जो कि मिलियंस की वैल्यू के थे वो ढोते हुए।
In Spain, the gold and silver would be minted into pesos that
Spain में गोल्ड और सिल्वर जो है उन्हें जो है पिघलाकर फिर पेसो बनाया जाएगा,
would make that nation the most powerful in the world.
जो कि उस देश को यानी कि स्पेन को जो है दुनिया का सबसे ताकतवर देश बना देगा।
Hernando watched as the workers unloaded the bags and deposited them.
Hernando जो है वो देखता था जबकि वर्कर्स जो थे वो बैग वगैरह जो है वो वहाँ पर उतारते थे और धन संपत्ति जो है वो जमा करते थे।
Some of them were so young that it made him think of his children back home.
इनमें से कुछ जो वर्कर्स थे वो इतने कम उम्र के थे कि वो जो है उसे अपने बच्चों की याद दिलाते थे जो कि स्पेन में थे, घर पे थे।
When the last bag was hauled in, they set
तो जब अंतिम बैग जो है वो जब उठा के अंदर रख दिया गया, राइट,
was hauled in, they set sail for home.
वो जो है फिर दोबारा घर के लिए जो है वहाँ से चल पड़े। घर का मतलब क्या होगा यहाँ पर? स्पेन।
At first.
All went well.
शुरू शुरू में सब ठीक ठाक चला,
Then suddenly, the wind changed direction. The clouds grew heavy and the waves began to rise higher and higher.
तभी अचानक से हवा की दिशा जो है वो बदल गई, बादल जो थे वो बिल्कुल घने हो गए और लहरें जो है वो और ऊंची ऊंची उठने लगी।
La Reina had ridden into a storm.
ला राइना जो है वो स्टॉर्म में जा चुका था या जा चुकी थी। अब
Arms ached, feet swelled, and thoughts of home troubled the crew as they struggled to keep the ship on course.
हाथ जो थे वो दर्द कर रहे थे, पैर जो है वो सूज गए थे और घर की याद जो है वो क्रू मेंबर्स को परेशान कर रहे थे, जबकि वो वहाँ पर शिप को अपने रास्ते पर बनाए रखने के लिए संघर्ष कर रहे थे। क्योंकि आंधी के बीच में शिप के डायरेक्शन को कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल होता है ना। तो कुल मिलाकर यानी कि अब परेशानी शुरू हो गई है ला राइना पे और जो क्रू मेंबर्स हैं वो काफ़ी अब जो है परेशान हो रहे हैं।
The waves beat steadily, shaking the galley from side to side.
Waves जो है, लहरें जो हैं वो लगातार जो है वो टकरा रही हैं गैलियन को जो है दोनों तरफ, साइड टू साइड का मतलब हो गया दोनों साइड की तरफ जो है हिलाते हुए।
The days were dark and the nights were filled with restless dreams.
दिन जो थे वो बिल्कुल अंधेरे से भरा होता था और रातें जो हैं वो बहुत ही जो है कह सकते हैं कि परेशान करने वाले सपनों से भरे होते थे।
Slowly, rats and cockroaches emerged from hiding places.
धीरे धीरे जो है चूहे और कॉकरोच वगैरह जो थे वो अपने छुपने की जगह से जो है बाहर निकलने लगे।
Sailors fell ill and displeasure spread on La Reina.
Sailors जो थे वो बीमार पड़ गए और नाखुशी जो है वो जो है ला राइना पर अब फैलने लगा। प्लेजर मतलब क्या होता है? खुशी, नहीं? और डिस्प्लेजर का मतलब क्या होगा तब फिर? नाराज होना। तो नाराजगी जो है वो अब ला राइना पे फैलने लगी।
Why should we live in such filth when the captain enjoys the cabin? Said Salvador one night.
Salvador जो कि एक सेलर है वो जो है एक रात कहता है कि हम लोग ऐसे कचरे में क्यों रहें जबकि कैप्टन जो है वो कैबिन में मजे ले रहा है, या कैप्टन जो है वो कैब, कैबिन में मजे लेता है।
The sea was rough and the wind was chill.
समुद्र जो है वो काफ़ी रफ था, यानी कि लहरें जो है वो लगातार ऊंची ऊंची चल रही थी और हवा जो है वो काफ़ी ठंडी थी। चिल मतलब ठंडा।
Here we are carrying the world's riches back to Spain, and all we get.
For it is 300 worthless pesos, said Miguel.
Miguel जो कि दूसरा एक सेलर है वो कहता है कि यहाँ हम दुनिया भर की धन संपत्ति जो है वो स्पेन लेके जा रहे हैं और हमें क्या मिलेगा? बस 300 बेकार के पेसोज।
That only when we get home, said Salvador.
सैल्वाडोर कहता है कि वो भी तब जबकि हम घर पहुंचेंगे, बीच में कुछ नहीं मिल रहा है हमें,
If we do.
है ना। और अगला बात, इफ वी डू, अगर हम पहुंचते हैं तो। क्यों कहता है वो ऐसा? क्योंकि सी वोयाजेज में बच्चों बहुत रिस्क होते थे, है ना। फॉर एग्जाम्पल ऐसे ही एक स्टॉर्म में फंस के कहीं शिप जो है वो डूब गया, सबके सब मर गए, तो उन्हें क्या मिलेगा? कुछ भी नहीं मिलेगा, है ना। अगर पायरेट्स वगैरह ने ही जहाज को लूट लिया और सबको मार दिया, कुछ नहीं मिलेगा। तो इसलिए वो कहता है इफ वी डू, अगर हम पहुंचे तो।
Why should we suffer in poverty while the king lives in luxury?
सल्वाडोर जो है वो आगे कहता है कि हम लोग इतनी गरीबी में गरीबी क्यों झेलें जबकि किंग इतने आराम से रहता है।
Dissatisfaction spread in the quarters and grew into a bitter fury.
डिससेटिस्फैक्शन जो है, असंतोष जो है, वो धीरे-धीरे सभी हिस्सों में फैलने लगा और।